ओम शांति। हमारे अति प्रिय दैवी परिवार के सभी भाई बहनों को मधुबन से करुणाबाई का बहुत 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 शुभकामनाएं, क्योंकि अभी अभी हम सब ने नया साल का, संक्रांति का सारे भारतवर्ष में हम सब मनाते आए, खुशियाँ मनाए। और हम अभी 18 जनवरी भी मना रहे हैं। और ये मास हम सब ने ये प्रतिज्ञा की है, मुख से और मन से अधिक से अधिक मौन का अभ्यास करने का प्रयास करते आ रहे हैं। आज मुझे बताया गया कि जो पिताश्री प्रजापिता ब्रह्मा जो इतनी बड़ी एक विश्व संस्था को स्थापन किया, सारे भारत को आज विश्व विश्व गुरु के रूप में देख रहा है। ये कार्य प्रजापिता ब्रह्मा द्वारा स्वयं परमपिता परमात्मा शिव बाबा ने कैसे किया, तो मेरा सन 1960 से संस्था के संपर्क में आया, तो जिस समय पर हमारे सब दादियां थे, बाबा थे, मम्मा थे, जो पांडव भवन का जो रूप देखा था, जो प्रैक्टिकली कैसे जो विश्व का पिता ब्रह्मा बाबा कैसे रहते थे एक छोटे से रूम में, तो ऐसा सौभाग्य मुझे मिला जो आज मेरे ईश्वरीय विश्वविद्यालय में लगभग 60 साल की सेवा हो रही है।
तो ऐसे समय पर जो मैंने देखा था सन 1960 में, वो दृश्य मेरे से भूला नहीं जाता। मैं पहले पहले बैंगलोर में हृदय पुष्पा दादी जी से मिला। वैसे संतों से मिलना मेरा पारिवारिक धार्मिक संस्कृति का एक स्वभाव था। मैं संतों से बहुत प्रभावित होता था, उनके पवित्र जीवन या समझो उनके प्रवचन से प्रभावित था। परंतु जब मैंने हृदय पुष्पा दादी जी को देखा तो वो प्रवचन से नहीं, जीवन के आदर्श से, उनके जो पवित्र मुख कमल से ऐसे महसूस होती थी, ये एक महान संत है। उनके जो योग कराती थी, जिसको हम राजयोग कहते हैं, सचमुच कैसे भी आत्मा हो, उनके सामने आते ही एक अलग ही अनुभव, अशरीरीपन का अनुभव करते थे। मैं तो उनको एक जो इस धरती में रहने वाले लोगों से अलग एक फरिश्ता के रूप में देखता था। फिर मैं पहली बार आबू पर्वत पर आया तो मातेश्वरी जी से पहले मिलने का मौका मिला और वही अनुभव जो दादी जी से मैं बैंगलोर में किया था, तो उसी प्रकार का पहला अनुभव मातेश्वरी जी से भी हुआ। तो उनकी दृष्टि पड़ते ही ऐसा लगा ये कोई और नहीं है जो मेरा ही माँ है। तो शायद ही इस दुनिया में 81 इयर्स कंप्लीट कर रहा हूँ, तो माँ केवल एक लौकिक की ही सच्चे दिल से हम सभी याद करते हैं, परंतु मेरा जिंदगी में एक और माँ मिली जिनको मिलते ही पहली बार ही ऐसा लगा ये भी एक मेरा अलौकिक माँ है, ऐसा अनुभूति हुआ।
उसके बाद मैं पिताश्री जी से मिला। उनका जो पहला शब्द था, आओ बच्चे। मुझे ऐसा आश्चर्य हुआ, मुझे ये कौन है जो बच्चा कहते हैं, और बिल्कुल ऐसा प्यार से जो लौकिक पिता भी मुझे बहुत प्यारा थे, परंतु ये जो आवाज कान में पड़ा, आओ बच्चे, और दोनों हाथे खोल कर जैसे मुझे अपने पास बुला रहे थे, तो ऐसा लग रहा था कि जैसे मैं कोई महान आत्मा से मिल रहा हूं। अभी तक तो उस समय तक यही समझते थे संतों का पांव पड़ना है या धरती पर सो जाना है, उद्दांड नमस्कार कहते थे हम लोग, परंतु ऐसा कभी नहीं सोचा था कि कोई महान संत मुझे आओ बच्चे ऐसा कह करके अपने बाहों में लेंगे। ये मेरा पहला अनुभव था। अर्थात मुझे अपना लौकिक माँ और बाप होते हुए भी, अति प्यारे होते हुए भी, एक अलौकिक माँ और बाप की प्राप्ति मैंने पहली बार आबू पर्वत में किया। मेरा उन दिनों के आश्चर्य की बात यही था कि जो भी लोग बाबा से मिलने आते थे, मम्मा से मिलने आते थे, लगभग उनका भी अनुभव ऐसा लग रहा था कि जैसे बाबा मम्मा उनका भी है। तो उससे मुझे और पक्का हुआ कि ये अलौकिक माँ और बाप है जो हर आत्माओं को जैसे आकर्षित कर रहे हैं। आप तो जानते ही हैं कि प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरी विश्वविद्यालय सर्व आत्माओं को यही संदेश देते आ रहे हैं कि कलयुग का महाविनाश होगा और सतयुग की आदि होगी। इसी धरती पर जिनको हम सोने सोने की चिड़िया कहते हैं, जिसमें शास्त्रों में लिखा हुआ है पुष्पक विमान भी था। तो ऐसा एक साइंस से भी संपूर्ण, जिसको हम कहते हैं फुल प्रूफ साइंस भी था, हर प्रकार की सुविधा थी, सुख शांति पवित्रता थी। ऐसी दुनिया की स्थापना स्वयं परमपिता परमात्मा अवतरित होकर प्रजापिता ब्रह्मा द्वारा कार्य कर रहे हैं। ये संदेश भी हम सारी सृष्टि को 60 साल से देते आ रहे हैं। तो मुझे ऐसा लगा कि मेरा ये सौभाग्य है, तो मैं दो संतों को इस जीवन से पाया जिनको माँ बाप के रूप में पाया। भले मेरा जीवन का अनुभव में 9 साल पिताश्री जी के साथ रहा, 5 साल मम्मा के साथ रहा, तो उसमें मैंने यही अनुभव किया, तो मुझे भी उन जैसा बनना है। तो मुझे 3 बात पिताश्री जी से, मातेश्वरी जी से अनुभव हुआ। एक ये है जिसको वैराग कहते हैं। वैराग तो इस दुनिया में लाखों लोगों को मैंने देखा है, इलाहाबाद मेले में भी देखता रहा, अन्य भी जब भी जब भी ऐसे धार्मिक संस्थाएं होती है, कार्यक्रम होता है, तो वहां हमको संत मिलते हैं। परंतु बाबा सदा ही कहते थे, घर गृहस्थ में रहते हुए कमल समान न्यारा और प्यारा रहना। बाबा कोई जंगल में नहीं गए थे, भगवा नहीं पहने थे, बिल्कुल जैसे साधारण रूप से एक छोटा सा कमरा जो आज भी आप सभी देख सकते हैं, जिसको हम बाबा का कमरा कहते हैं, तो किस तरह से एक साधारण रूप में तो बाबा रहते थे। तो जिसको मैं कहूँगा हद का वैराग नहीं, जो कपड़ा भी नहीं, सिर्फ छोटा सा एक पहन ले वो नहीं, बिल्कुल साफ सुथरा साधारण जीवन किस तरह से बाबा ने बिताया, तो वो हमारे लिए एक बेहद वैरागी के रूप में बाबा हमारे सामने आदर्श रहा। भले मैं अपने इस जीवन में भी देश विदेश हर प्रकार के जो भी इस समय की माया के जो पॉम्प है, चाहे दुबई जैसा हो या कोई भी, बाबा ने सब कुछ दिखाया, परंतु जो बाबा को मैंने देखा वो बाबा मेरे मन में सदा ही रहा। तो जीवन का एकमात्र आदर्श जो किस तरह से अलौकिक वैराग्य, बेहद वैराग्य कैसे करे, तो वो मैंने बाबा से देखा। तो मुझे याद है वो सीन, जब पहला पहला एक अच्छा कमरा बनाया गया था, नया निर्माण किया गया था और हम सबको खुशी होती थी अब बाबा उस कमरे में रहेंगे। और बाबा हाथ पकड़ के हमको दिखाते थे कि भाई नया कंस्ट्रक्शंस कैसे बन रहा है। बाबा खुद कहते थे ऐसा बनाओ, अटैच बाथरूम सब हो, इस तरह से हो। ये जब पूरा हुआ, जब इनॉग्रेशन हुए, तो जब बाबा को कहा कि बाबा आप कब आ रहे हैं यहाँ, तो बाबा हंसते हुए कहा ये बाबा के लिए नहीं है, ये बच्चों के लिए है। और वो शब्द, और जो बाबा का लास्ट तक भी जो एक साधारण रूम में रहे, तो बेहद वैराग्य क्या होता है इनके हर चलन में, खाना पीना रहना और हम सब बच्चों के साथ रहना, जिनको हम स्वयं जानते हैं कि जो यही रथ पर स्वयं भगवान आकर सुबह सुबह मुरली सुनाते हैं, फिर भी ब्रह्मा बाबा जैसे एक सामान्य पिता के रूप में, एक अनुभवी पिता के रूप में हमको ऐसा जीवन बनाया, जो इसीलिए पहला आदर्श कुछ भी हो साधारण जीवन, सामान्य जीवन जीना है, ये हमारा पहला जीवन का लक्ष्य रहा। दूसरा, मैंने ब्रह्मा बाबा और मम्मा में देखा पावर ऑफ साइलेंस। कभी हमने दोनों के मुख से कभी जोर से बोलते हुए मैंने कभी नहीं देखा, चाहे जोर से बोलते या आवाज से बोलते या कभी जोर से हंसते, कभी नहीं देखा।
तो जब भी हम बाबा को देखते थे, मम्मा को देखते थे, तो ऐसा लग रहा था दोनों कहीं और है, यहाँ नहीं है। जब जिससे बात करते थे तो तब बाबा नीचे होते थे, पर जब वो अकेले होते थे कभी ऐसा नहीं लगता था कि भाई बाबा यहाँ है या मम्मा यहाँ है, परंतु वो कहीं और है। मुझे वो भी अनुभव मैंने देखा था बाबा का, जब मेरे से बात करते करते अचानक जैसे बाबा ने पूछा कि क्या कहा बच्चे, तो मुझे लगा बाबा यहाँ नहीं थे। तो मुझे अभी बाबा का ज़्यादा बोलना नहीं चाहिए, बाबा को इस धरती पे नहीं लाना चाहिए, बाबा जहाँ है बाबा को अभी वहाँ रहना देना चाहिए, जिसको हम तपस्या कहते हैं, बिंदु स्वरूप कहते हैं। तो आज वो भी मुझे याद आता है कि हमको इस दुनिया में अभी रहते हुए भी अभी यहाँ नहीं है हम, हमको भी अभी बाबा के साथ ही रहना है। तो जितना हम मन से या स्थूल से इस दुनिया से दूर शिव बाबा के साथ, ब्रह्मा बाबा के साथ, हमारी दादियों के साथ, तो ये अनुभूति करने का समय अभी हमको भी आ गया है, जो मैंने बाबा और मम्मा में देखा था। तीसरा, बाबा भी सुबह की मुरली में, जैसे बाबा शिव बाबा हम बच्चों को ज्ञान दिया, जिसको हम श्रीमत कहते हैं, मुरली कहते हैं, उसके बाद सारा दिन बाबा वाचा से बहुत कम आते थे। तो मुझे लगता है कि अब हम बच्चों को बाप को कदम कदम फॉलो करनी है, तो जितना हम कम से कम बोल सके, ये तीसरा पाठ मैंने बाबा से सीखा हूँ। और मैं यही कहूँगा कि हम सब बच्चे शब्दों से भी, मुख से भी हम आवाज से परे होने की साइलेंस पावर को हम बढ़ाएंगे तो मैं समझता हूँ प्रत्यक्ष प्रत्यक्षता की जो समय है वो बहुत दूर नहीं है। तो ये मास तो विशेष हम सभी भाई बहनें मन की और मुख की दोनों मौन का जितना अभ्यास करेंगे उतना हम बाबा की प्रत्यक्षता कराएंगे। ऐसे आशा रखते हुए आप सबको बहुत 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 होस वर्ष का शुभाशय है। और 2021 जो है ब्राह्मणों के लिए, बाबा के बच्चों के लिए बहुत श्रेष्ठ वर्ष बने। सुख शांति समृद्धि की सब आत्मा की और भौतिक दोनों सबको बाबा प्रदान करे, ऐसी आशा करते हुए आप सबको फिर से ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति।